बीजेपी आईटी सेल के हेड अमित मालवियों ने कॉंग्रेस नेता दिख बीजेश सीह का एक ओडियो जारी किया है जिसमें दावा किया गया है कि उन्होंने कलब हाउस चेट के दोरान पाकिस्तान के पत्रकार से कहा कि अगर कॉंग्रेस की सरकार आती है तो अनुच्छे 370 पर दो बार आविचार किया जाएगा क्लब हाउस चेट का एक ओडियो सोचल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है इस वीडियो में कॉंग्रेस नेता और राज्यसभा सांसत दिग्विजे सीह ने जम्मु कस्मीर से आर्टीकल 370 हटाई जाने के फैसले पर बात कर रहे हैं उनके कथित ओडियो में वह बोल रहे हैं कि यहां से जब धारा 370 हटाई गई तब लोगतांतरिक मुल्यों का पालन नहीं किया गया इस दोरान नहीं इंसानियत का तकाजा रखा गया और इसमें कस्मीरियत भी नहीं थी सभी को काल कोठरी में बंद कर दिया गया अगर कॉंग्रेस सरकार सत्ता में आई तो हम इस फैसले पर फिर से विचार करेंगे और धारा 370 लागू करेंगे और आपरा स्थम्रीच करेंगे का लिए बंदे रखार ठीकल 30370 बंद इस इस आनियत वाज विचार विच विच बहूएं बहूं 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 बहूंपराश्य and Kashmiriyat is something which is basically the fundamentals of secularism because in a in a Muslim majority state there was a Hindu Raja and both work together in fact the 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 reservation in Kashmir was given to the Kashmiri pundits in government services so therefore the the decision of revoking article 370 and reducing the statehood of JNK is extremely I would say sad decision and the Congress party would certainly have to have a relook on this issue thank you thank you so much